तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं wrestling fans network. शुरू करते हैं गाइस अपनी बातों को हम लोग सबसे पहले Cody Rhodes एंड उनके फैंस के बारे में बात करते हुए। तो भाई Cody Rhodes को तो अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी अब WrestleMania के अंदर स्टोरी फिनिश करने की, लेकिन Cody Rhodes के फैंस बिल्कुल चाहते हैं कि कोडी किसी भी कंडीशन में रोमन को फेस करें और डीथ्रोन करे WrestleMania 40 के अंदर। अब इसके लिए इन लोगों ने एजेंडा चालू कर दिया है। ट्विटर पर लिटरली जस्टिस फॉर कोडी के हैशटैग्स चल रहे हैं, यूट्यूब पर WWE को बहुत ही खराब रिएक्शन मिल रहा है, लोग हेट कर रहे हैं, सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा लोग इसे डिसलाइक कर रहे हैं WWE की वीडियो को जो कि WWE ने पोस्ट करी रॉक रोमन की। साथ में पेटिशन भी साइन कर रहे हैं लोग Cody Rhodes को जस्टिस दिलाने के लिए। मैं आपको बताता हूं एक एक करके। WWE ने वीडियो पोस्ट करी थी अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर रॉक वर्सेस रोमन के फुल सेगमेंट की, जिस वीडियो के ऊपर तकरीबन एक लाख से ऊपर डिसलाइक हैं और लगभग तीस हज़ार के करीब लाइक्स हैं, यानी कि डिसलाइक्स का जो आंकड़ा है वो लगभग सत्तर परसेंट का है। भयंकर आउटर्स WWE को झेलना पड़ रहा है अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पे, चाहे वो इंस्टाग्राम हो, चाहे वो ट्विटर हो, चाहे वो यूट्यूब हो। तो कोडी के फैंस फुल फोर्स में घुस रहे हैं WWE के सोशल मीडिया अकाउंट्स में। अब इतना ही नहीं बल्कि ट्विटर के ऊपर लोग हैशटैग जस्टिस फॉर कोडी भी लगा रहे हैं, हैशटैग जस्टिस फॉर कोडी भी चला रहे हैं कि भाई इसे जस्टिस मिलना चाहिए, ये अन्याय हुआ है Cody Rhodes के साथ। ऐसा कुछ काफ़ी सारे लोगों का कहना है, काफ़ी सारे का कहना है। भाई मैं देखो खुद चाहता हूँ कि रोमन रॉक हो, जो कि होने भी वाला है, लेकिन अगर मैं कह रहा हूं कि कोडी फैंस एक्सट्रीम लेवल पे जा रहे हैं तो भाई समझ लो कि कितना आउटरेज होगा। साथ में ये लोग पेटिशन भी साइन करा रहे हैं। पेटिशन आपको नहीं पता तो बता दूं, एक तरीके से मास पीपल ऑफ वोटिंग होती है ये, जब ज़्यादा से ज़्यादा लोग चाहते हैं किसी चीज़ को कराना तो वो पेटिशन फाइल करते हैं। एंड अभी internet के ऊपर पेटिशन फाइल करी गई है Cody Rhodes को जस्टिस दिलाने के लिए, एंड लोग इस पे जाके पेटिशन साइन भी कर रहे हैं कि हाँ भाई कोडी को जस्टिस मिलना चाहिए। तो लोग इतने पागल हो चुके हैं लिटरली कोडी के पीछे कि वो दंगे फसाद भी कर देंगे अगर बस में रही तो। हालांकि ये Cody Rhodes के लिए अच्छी चीज़ है, डैनियल ब्रायन के यस मोमेंट की तरह ये एक अच्छा मोमेंट बन रहा है Cody Rhodes का। तो जब भी कोडी चैंपियन बनेंगे भाई वो भयंकर उनके लिए चेयर्स जो आएंगी ना, आप सब समझ सकते हो। अभी के हिसाब से लोग काफ़ी ऑफेंड हो चुके हैं कि रॉक कैसे आ गया भाई रोमन को फेस करने। अब क्वेश्चन है कि क्या WWE इस रिएक्शन को देख के अपने डिसीजन को चेंज कर देगी, इसका मैं आंसर कर देता हूं आपको। साथ में एक और क्वेश्चन है कि क्या ये सेम रिएक्शन रहेगा एरेना के अंदर भी। देखो internet के ऊपर जो रिएक्शन होता है वो काफ़ी डिफरेंट होता है, एरेना के अंदर रिएक्शन काफ़ी डिफरेंट होता है। आज हम लोग देख रहे हैं कि internet के ऊपर लोग कितना ऑफेंड हो चुके हैं एंड रियल में हो चुके हैं, आप भी देख सकते हो अपने आसपास। लेकिन अगर आप टेलीविजन पर जाकर स्मैकडाउन देखोगे वापस से, तो जब रॉक को इंट्रोड्यूस करा कोडी ने तो भाई आपको बूथ सुनने को मिलेगी ही नहीं। रॉक को चैंट्स लग रहे, रॉक के चैंट्स लगे थे रॉकी रॉकी के, एंड लोग हाइप हो गए थे रोमन रॉकी कॉन्फ्रंटेशन देख के। तो एरेना और internet में काफ़ी डिफरेंस होता है। जब लोग एरेना में जाते हैं तो भूल जाते हैं एजेंडा वगैरह, सिर्फ देखते हैं कि भाई ये मेरा फेवरेट स्टार है, इसे मैं पसंद करता हूँ, ये पॉपुलर है, बस मुझे चैंट्स लगाने हैं। क्या WWE चेंज कर सकती है इस आउटरेज के बाद अपना डिसीजन? इसका आंसर है नो। क्यों? मैं आपको बता दूं, अगर कोई सा भी मैच होता है स्पेशली WrestleMania मेन इवेंट, तो उसकी कॉन्ट्रैक्ट साइनिंग होती है एंड रॉक इन्वॉल्व हैं एक्चुअली में, तो वो एक मैसिव डील साइन करके आए होंगे इस मैच के लिए। हालांकि वो टीकेओ में पार्टिसिपेट कर चुके हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के तौर पे, लेकिन स्टिल डील उन्होंने एक मैसिव साइन करी होगी इस वाले मैच के लिए। एंड अब ये वाला मैच होने ही वाला है किसी भी कंडीशन में, WWE इसको चेंज नहीं करेगी और Cody Rhodes इसमें इन्वॉल्व नहीं होंगे, because Cody Rhodes ने खुद कह दिया प्रोमो में कि मैं अपनी स्टोरी WrestleMania में फिनिश नहीं करूंगा। तो कितना भी आउटरेज हो जाए WWE कुछ चेंज तो नहीं करने वाली है, बट लेट्स सी भाई, अगेन नेवर से नेवर कौन जानता है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है Drew mcintyre को लेके। देखो बहुत सारी चीज़ें चल रही है करेंटली WWE के अंदर। रॉक आ गए वापस, रॉक को हेट भी मिल रहा है लोगों की तरफ से। Cody rhodes की स्टोरी नहीं फिनिश हो पा रही है। Cody rhodes जाएंगे रॉलिंस के अगेंस्ट। रॉलिंस चाहते हैं कि कोडी किसी भी कंडीशन में उनको फेस करे, साथ में पंक बेचारे इंजर्ड हो गए, तो बहुत सारी चीज़ें चल रही है कंपनी के अंदर। एंड इस सबके बीच में अगर कोई बंदा फुल मजे ले रहा है तो वो है Drew mcintyre. mcintyre सबके ऊपर मीम बना रहे हैं, मतलब वो मीम पेज के एडमिन हो चुके हैं, जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी कहा। मैकेंटायर ने सीएम पंक के ऊपर मीम्स बना बहुत खतरनाक वाले भाई, उस पर जो रिएक्शन भी मिला बहुत खतरनाक था। अब ऐसे में मैकेंटायर Cody rhodes को भी इसी तरीके से ट्रोल करते हैं। Cody rhodes की वो वाली जीआईएफ आपने देखी होगी, वो कान वाली जो Cody rhodes कान लगा के सुनने की कोशिश करते हैं, तो वही जीआईएफ mcintyre स्मैकडाउन के बाद शेयर करते हैं एंड Cody rhodes के मजे लेते हैं, स्टोरी के मजे लेते हैं कि भाई स्टोरी फिनिश करनी थी। अब देखना होगा क्या मैकेंटायर इन्वॉल्व हो सकते हैं आगे जाके Cody rhodes सेथ रॉलिंस के साथ। पॉसिबिलिटीज है कि McIntyre versus Cody Rhodes versus Seth Rollins ये वाला मैच होगा रेसलमेनिया नाइट वन के अंदर। हो सकता है Rollins versus Cody singles match भी हो जाए, लेकिन मैकेंटायर भी इन्वॉल्व हो सकते हैं, जिस तरीके से उनको पुश मिल रहा है वो देख के लगता है। अब अभी के हिसाब से यही कुछ है गाइस कि Cody rhodes को ट्रोल करते हैं मैकेंटायर। मैकेंटायर तो वैसे किसी को नहीं छोड़ रहे हैं, McIntyre is an all time heel currently. आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में। अब अभी ये जो पूरी कंडीशन है currently world championship and undisputed championship को लेके, इसके बीच में मनी इन द बैंक भी आता है। तो Damian priest टीज करते हैं money in the bank cash in करना है WrestleMania के अंदर। Damian priest से अभी तक कैश इन तो हो नहीं पाया, बट वो होप करते हैं कि WrestleMania के अंदर वो कैश इन कर सकेंगे। एंड इस पर उनको ट्रोल भी किया जा रहा है ऑब्वियसली, क्योंकि भाई इतने टाइम से लोग वेट कर रहे हैं कि कैश इन करो कैश इन करो, इस बेचारे से कैश इन ही नहीं हो रहा है। तो अभी क्या हुआ मैं आपको बता दूं कि Damian priest एक ट्वीट करते हैं, जो कि आप लोग देख सकते हो कि ट्वीट अपनी स्क्रीन के ऊपर, एंड यहाँ पे वो हिंट करते हैं कि शायद वो कैश इन कर सकते हैं money in the bank briefcase. यहाँ पे कहते हैं इंटरेस्टिंग, हैशटैग लगाते हैं WrestleMania का एंड कहते हैं गोना बी गुड। तो यहाँ पे कहते हैं कि WrestleMania गोना बी गुड, यानी कि मनी इन द बैंक की बात करते हैं बेसिकली। अब यहाँ पे money in the bank cash in को टीज कर रहे हैं, क्या WrestleMania में करेंगे? मुझे नहीं लगता। एंड अगर करेंगे भी तो रॉ साइड पे करेंगे, I think Cody Rhodes, Seth Rollins या मैकेंटायर जिनका भी मैच होने वाला है उस साइड करेंगे, because Roman rock में ये चीज़ होने नहीं वाली है, WWE किसी भी कंडीशन में नहीं करने वाली है। अगर Cody Rhodes money in the bank winner होते तो then पक्का ये चीज़ होती, अगर सेथ रॉलिंस होते तो शायद हो सकती थी, लेकिन Damian priest के साथ ही कभी नहीं होने वाली है। तो अभी के हिसाब से Damian priest टीज जरूर से करते हैं, बट we all know कि इसका आउटकम क्या होगा। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में, जो कि है the rock के नए मर्चेंडाइज को लेके। रॉक की मर्च WWE ने रिलीज भी कर दी है। WWE आजकल टाइम नहीं वेस्ट कर रही है भाई, सब कुछ पहले से प्लान करके रखती है एंड धड़ाक से निकाल देती है जैसे ही कोई सुपरस्टार आता है। तो अभी जो है रॉक की मर्च इन लोगों ने रिलीज कर दी है, आप लोग देख सकते हो कि रॉक की ये वाली मर्च है। अब यहाँ पे इसकी बिक्री देखना होगा भाई कि कैसी होती है, because rock को जितना हीट मिल रहा है वो डाउट में ही डालता है मुझे इन चीज़ों को देख के। यह रॉक की मर्च है, I think मेरे हिसाब से लोग लेंगे तो ज़रूर। दो मर्च है, the people's champ the Rock वाली एक नई वर्जन और एक है finally the Rock has come back to Birmingham, यानी कि आज का स्मैकडाउन जहाँ पे हुआ था वहाँ की बात होती है। तो WWE ने नई मर्चेंडाइज भी रिलीज कर दिया, अब इसके सेल से भी पता चल जाएगा कि क्या होगा क्या नहीं होगा, फैंस का आगे रिएक्शन। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में, जो कि काफ़ी मेजर है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है एंड ये आप सबको समझनी चाहिए।
आखिर रॉक क्यों आए एंड इन्होंने क्यों रिप्लेस करा Cody Rhodes को, ये मेजर अपडेट है एंड ये जाननी बहुत जरूरी है, आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। काफ़ी सारे लोग रॉक के ऊपर दोषारोपण कर रहे हैं कि भाई ये क्यों आ गए, ये सब की अपॉर्चुनिटी खाता है, पहले सीएम पंक की खाई एंड अभी Cody Rhodes की खा रहा है। तो मैं आपको बता दूं गाइस, अपडेट का कहना है कि WWE को ये सारी चीज़ें जेपरडी के अंदर करनी पड़ी है, यानी कि WWE को भी खुद को फोर्स करना पड़ा इन चीज़ों को करने के लिए। आखिर ऐसा क्यों है भाई, ऐसा क्या हो गया था अचानक से? तो यहाँ पे बताया ये जा रहा है कि जो इंजरी हुई सीएम पंक को, साथ में जो ये विंस मैकमैन के ऊपर एलिगेशंस लगे, ब्रॉक लेसनर के ऊपर एलिगेशंस लगे, इन एलिगेशंस की वजह से WWE को फोर्सफुली ये चीज़ करनी पड़ी, रॉक को लाना पड़ा ताकि ये जो पूरी करंट सिचुएशन है वो डाइवर्ट हो जाए। यानी कि पूरी सिचुएशन डाइवर्ट करने का मतलब है कि रॉक आते हैं तो फैंस का जो अटेंशन है वो रॉक, कोडी, रोमन पे ज़्यादा आता, विंस मैकमैन, ब्रॉक लेसनर की सिचुएशन से हटता एंड सीएम पंक की जो इंजरी से स्टार पावर गई वो भी कहीं ना कहीं रॉक रिकवर कर लेते हैं। कहा गया है रेसलिंग ऑब्जर्वर के अंदर, the Rock pushed super hard for it the WrestleMania 40, the WrestleMania 40 card changed when CM Punk and Brock Lesnar were out and all the dominoes fell. Dwayne already wanted it and that WWE felt they now needed it as well. Felt this was better to change the news flow away from Vince. Cody was the plan. Dwayne was going to face him, यानी Roman Reigns later, maybe next year's Mania, maybe Saudi. The Vince thing ends up worse than they thought and they changed the plan. 100% it was Punk versus Seth and Cody versus Reigns until Punk got hurt. तो बताया जा रहा है कि रॉक ने भी काफ़ी मैसिव पुश दिया था इस मैच के लिए, रॉक खुद चाहते थे ये वाला मैच हो एंड कहा जा रहा है कि WrestleMania 40 का कार्ड तब चेंज हुआ जब सीएम पंक ब्रॉक लेसनर हट गए कंपनी से। सीएम पंक इंजरी की वजह से, लेसनर की सिचुएशन आपको मालूम ही है। तो WWE के दो मेजर स्टार जो कि होने वाले थे वो निकल गए रेसलमेनिया के कार्ड से। अब ऐसे में WWE को स्टार पावर की जरूरत थी एंड ड्वेन जॉनसन पहले भी चाहते थे कि ये वाला मैच हो रेसलमेनिया के अंदर, तो WWE को लगा ये सही टाइम है, स्पेशली विंस मैकमैन की भी न्यूज़ है तो वहां से भी अटेंशन हटाना है, तो इसलिए लोग रॉक को लेकर आए। Cody Rhodes प्लान के अंदर थे, ड्वेन जॉनसन roman reigns को आगे फेस करने वाले थे मे बी अगले साल के रेसलमेनिया में या फिर सऊदी अरेबिया में, लेकिन ये विंस मैकमैन वाली चीज़ और बेकार होते गई, तो ऐसे में WWE को यहाँ से अटेंशन हटाना था फैंस का, इसीलिए वो लोग रॉक को लेकर आ गए। एंड बाकी सीएम पंक ब्रॉक लेसनर का रीजन तो है ही है, बाकी अगर ये चीज़ नहीं होती विंस मैकमैन वाली एंड सीएम पंक लेसनर वाली चीज़, तो ऐसे में CM Punk versus Seth Rollins and Cody Rhodes versus Roman Reigns ही आपको देखने को मिलता है रेसलमेनिया के अंदर। तो कहने का मतलब यही है कि रॉक आए हैं basically CM Punk Brock Lesnar के रिप्लेसमेंट के तौर पे स्टार पावर फुलफिल करने के लिए एंड विंस मैकमैन की न्यूज़ पे से अटेंशन हटाने के लिए। एंड रॉक चाहते भी थे कि रेसलमेनिया में मैच हो, तो WWE को लगा कि सही टाइम है भाई, यहाँ से अटेंशन भी हट जाएगा विंस मैकमैन से एंड स्टार पावर की कमी है वो भी भरपूर अ, हमारी पूरी हो जाएगी एंड रॉक रोमन का मैच भी हो जाएगा फाइनली। तो यही कुछ है रीजन, इस वजह से रॉक ने रिप्लेस करा Cody Rhodes को WrestleMania 40 के नाइट टू के मेन इवेंट के अंदर। इस वीडियो के लिए कुछ अपडेट्स है गाइस, आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो। आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, चैनल को फॉलो कर सकते हैं मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन कर सकते हैं व्हाट्सएप चैनल को, उसके भी लिंक डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफी इंटरेस्टिंग वीडियो में।